पंद्रह वर्षीय तनिष्का कामले को क्या पता था कि जिस काम से वो अपने घर से बाहर निकली हैं, उसके बाद वो सही सलामत अपने घर नहीं पहुंच पाएंगी। आपको बता दें, विरार पश्चिम स्थित बोलिंज की रहने वाली पंद्रह वर्षीय तनिष्का कामले ट्यूशन जा रही थी और रास्ते में करंट लगने की वजह से उनकी मौत हो जाती है। परिवार ने अपनी लाडली खो दी, लेकिन शायद इस बात का एहसास MSEB को नहीं होगा। इस विषय को लेकर इस घटना के बाद तमाम लोगों ने विरोध किया कि आखिर ऐसे वारदात, ऐसी घटनाएं कब तक होती रहेंगी, क्या इस पर कोई कार्रवाई होगी। Shivsena के पद अधिकारियों ने बातचीत की, MSEB से पत्र भी लिखा। आइए जानते हैं इस विषय पर Shivsena नेता किरण चेंदवनकर ने क्या कुछ कहा।
जब ये मालूम हुआ तो सबसे पहले तो कल रात से मैं सो नहीं पा रही हूँ। मेरी ऐसी सोच है कि अगर हम ऐसी पोस्ट पे रहते हैं और ऐसी बच्चियाँ अगर ऐसी दुर्घटना में परे मृत हो रही है, फिर हमारा क्या फ़ायदा है। तो आज ही मैंने हमारे जिला प्रमुख जी से बात की कि ये जो हुआ है ये इससे पहले भी घट चुका है और क्या मालूम ये शायद आगे भी घट सकता है, तो इसी इसको अभी यहीं पे रोकना है। इससे पहले दीवान में दीवान मान में भी एक घटना घटी थी, फिर वसई गांव में भी कुछ गाय भैंसों को भी शॉक लगने की घटना वसई तालुका में घटी हुई है। तो ये कोई और तनिष्का का बलि नहीं जाए, इसके लिए आज हमने तुरंत यहाँ के जो अधीक्षक अभियंता है मिस्टर चौहान, उनसे हमारे Shivsena के शिष्टमंडल ने उनसे मुलाकात की है।
MSEB की तरफ से क्या कुछ कहा गया?
सबसे पहले तो उन्होंने रिफ्यूज़ किया। उन्होंने, उनका कहना ऐसा है कि ये महानगर पालिका का उनकी लापरवाही, क्योंकि वहाँ पे पानी जमा था करके करंट आया, लेकिन पानी तो अभी वसई तालुका में हर जगह जम रहा है। जब हमने वहाँ जाके स्पॉट पे या हमारे जो वहाँ के कार्यकर्ता है उनसे जब हमने इंक्वायरी की तो ऐसे मालूम पड़ा कि कुछ साल पहले वहाँ पे केबल डाला गया था। एक्चुअली अगर MSEB का अंडरग्राउंड केबल डालते हैं तो एज़ पर रूल कम से कम वो तीन फीट नीचे ज़मीन के डालना चाहिए। अभी जब ये कल हादसा हुआ और हमने अगर हमने केबल देखा तो वो आधा फुट भी ज़मीन के नीचे नहीं है, तो ये MSEB की भी गलती है। पी जो रहते हैं वो खुले पड़े रहते हैं, ट्रांसफार्मर है खुले पड़े रहते हैं। फिर उसके बारे में चर्चा हुई, ये भी हमने मांग की है कि तनिष्का का जो डेथ हुई है तनिष्का की, उनको जिसके वो जो भी उसमें शामिल होगा उसके ऊपर मनुष्यवध का गुना दाखिल करे और उसकी फैमिली को जो भी कोई आर्थिक मदद है वो ज़रूर दिलवा दे।
सवाल उठता है कि क्या इस घटना के बाद तनिष्का के परिवार वालों को इंसाफ मिलेगा? क्या विरोध के बाद दोषी पर कार्रवाई होगी?